Hello students, welcome to the YouTube channel Be Prepare for UGC NET. Don't forget to subscribe the channel and press the bell icon for latest videos update.
जब भी आप NTA UGC-NET exam के लिए प्रिपरेशन को शुरू करते हैं तो सबसे पहला स्टेप आपका आता है आपके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, आपके syllabus के अकॉर्डिंग आप मटेरियल को कलेक्ट करें। अब मटेरियल कलेक्शन की जब बात आती है तो हमारे माइंड में यही आता है कि हम किस तरीके से बेस्ट बुक्स को अपने जो कलेक्शन के अंदर डालें कि जिसे पढ़ के आपके एग्जाम के अंदर क्वेश्चंस आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाएं। तो आज मैं अपना ही ऐसा बुक कलेक्शन आपके सामने लेकर आई हूँ जो कि आपको NET और JRF क्लियर करने में काफ़ी हेल्प करेगा। नमस्कार, मेरा नाम है shafalibajaj। आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं मेरे बुक कलेक्शन के बारे में, जो कि होगा NTA NET Paper-1 and Paper 2 commerce students के लिए। Okay, let's start the today's video. सबसे पहले हम बात करेंगे NTA NET Paper-1 की। अब Paper 1 की बात आती है तो my all time favourite book Pearson publication की केवीएस मदान सर की जो ये बुक है, द, दी बेस्ट बुक है ये आपके लिए। NTA, UGC, NET, SET, JRF सब एग्जाम्स के अंदर आपके काम आती है। तो ये बुक तो आपको बिल्कुल मिस नहीं करनी है। टीचिंग एंड researchaptitude इसका मेन जो है वो आपको कंसेप्ट दिखाया गया है। काफ़ी इजी वे में, काफ़ी अच्छी लैंग्वेज में आपको केवीएस मदान सर जी के द्वारा लिखी गई ये बुक दी गई है। बहुत इजीली आपको समझ आ जाएगी। कलेक्शन अगर इसका देखा जाए तो काफ़ी टू द पॉइंट या to the exam point of view बिल्कुल जो है बिल्कुल मेल खाता है उनसे। इसके साथ इसका ये भी फायदा है आपको इसकी हिंदी मीडियम बुक भी मिल जाती है, ठीक है, इंग्लिश मीडियम भी है, हिंदी मीडियम भी है। हालांकि ये जो आपको मैं यहाँ पर दिखा रही हूँ, जो ये इसका एडिशन है वो थोड़ा पुराना है, अभी इसका नया एडिशन आ चुका है। उसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगी, आप वहां से उसे परचेज कर सकते हैं। जो केवीएस मदान सर हैं बहुत ही अच्छे एक ऑथर हैं एज अ बुक, मुझे बहुत अच्छी लगती है इनकी ये बुक, बहुत ही अच्छे तरीके से ये बनाई गई है। बहुत ही आ, कहते हैं ना कि बिल्कुल निचोड़ के साथ ये बुक आपको मिलेगी, कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ आपको यहाँ पर नहीं मिलने वाली है। और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से दी बेस्ट बुक है आपके लिए। इसी के साथ Unacademy पर भी वो एक्सक्लूसिव इंटरव्यू आपको देने आ रहे हैं। आ, कल की डेट को 24 दिसंबर को 5 बजे शाम को उनका इंटरव्यू है, क्रिसमस स्पेशल आपका एक्सक्लूसिव इंटरव्यू है उनका, तो वो भी आप ज़रूर देखिए। इस इंटरव्यू को आप अनलॉक कैसे कर सकते हो, आपको वहां पर रेफरल कोड यूज करना होगा। रेफरल कोड आपको यहां पर स्क्रीन पे दिखा दिया जाएगा। इस रेफरल कोड को आप यूज कीजिए और अपने इस फ्री इंटरव्यू सेशन है उसे अनलॉक कीजिए। उसी के साथ देखो ये अपकमिंग बैचेस के बारे में भी आपको डिटेल दे रही हूँ मैं। 22 से 29 डेट को नए नए बैचेस शुरू हो रहे हैं, प्लस कोर्सेज शुरू हो रहे हैं आपके। तो जो भी कोर्स, जो भी आपको बैचेस जो है यहाँ पर सेट बैठते हैं उसके अकॉर्डिंग जो है आप जल्दी से सब्सक्रिप्शन ले लो। सब्सक्रिप्शन की डेट जो है वो आ चुकी है 25 दिसंबर को। आपका जो है ये सब्सक्रिप्शन का प्राइस जो है वो हाइक होने वाला है। आज 23 हो चुके हैं, तो जल्दी से सब्सक्रिप्शन, सब्सक्रिप्शन ले लो कि प्राइस हाइक होने से पहले आप सब्सक्रिप्शन ले पाओ। सब्सक्रिप्शन को के अंदर 10% डिस्काउंट के लिए आपको यहाँ पर मेरा रेफरल कोड भी शो हो रहा होगा, S H A F A L I N T A, Shefali N T A, तो आप इस रेफरल कोड को यूज़ करके 10% डिस्काउंट भी पा सकते हैं इस सब्सक्रिप्शन फीस के अंदर। अब बात करते हैं हमारे NET Paper 2 commerce के बारे में। Commerce की अगर हम फर्स्ट यूनिट की बात करें तो वो आपकी आ जाती है business environment and international business. Actually क्या किया गया है, आपकी कई यूनिट्स को मर्ज कर दिया गया है आप एक ही यूनिट के अंदर। पहले आपके यूनिट हो जाते थे 15, लेकिन अब आपकी यूनिट कर दी गई है 10, लेकिन कुछ डिफरेंस नहीं किया है। मोस्टली जो है वो आपके यूनिट्स को कुछ मर्ज कर दिया गया है और कुछ थोड़ा बहुत जो है वो 5 टू 10% नया भी अपडेट किया है। अब यूनिट 1 की अगर हम बात करें business environment and international business, तो ये बहुत ही डिफरेंट सब्जेक्ट्स हैं एक दूसरे से। अब बिजनेस इन्वायरमेंट की बुक आपको अलग से लेनी पड़ेगी, तो बिजनेस इन्वायरमेंट की जो बुक मैं आपके लिए बता रही हूँ, सजेस्ट कर रही हूँ, जो मैंने खुद ने यूज़ की है, ये है आपकी फ्रांसिस चेरुनिलम। ये आपके ऑथर हैं, हिमालय पब्लिशिंग होम, ये इनके पब्लिशर हैं। इस बुक से मुझे बहुत हेल्प मिली है, बहुत ही अच्छा टू द पॉइंट लिखा गया है, किसी को भी समझने में भी डिफिकल्टी नहीं होगी, काफ़ी अच्छी बुक है। बाकी ऑफ कोर्स मोटी खासी बुक है, लेकिन डरिए मत बुक को देख के, बहुत ही अच्छी वर्डिंग दे रखी है, ऐसी कोई बात नहीं है कि आपको समझ नहीं आएगी। मेरी भी इंग्लिश इतनी ज़्यादा अप टू डेट नहीं है कि हम कहें कि बहुत ईजिली समझ आ जाता है, लेकिन बहुत बहुत टू द पॉइंट बुक है, बहुत अच्छी बुक है। तो आप इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और सेकेंडली जो आपको इंटरनेशनल बिजनेस की यहाँ पर बात की गई है, इंटरनेशनल बिजनेस का थियोरीज दी गई है, आपको गवर्नमेंट इन्वेंशन इंटरवेंशन के बारे में बोला गया है, इंटरनेशनल ट्रेड के अंदर tariff and non tariff barriers, काफ़ी कुछ आपका इंटरनेशनल, देखो आधा लगभग इंटरनेशनल से आ रहा है आपका और आधा syllabus आपका बिजनेस इन्वायरमेंट से आ रहा है। जब भी आपकी कोई यूनिट आती है एग्जाम के अंदर, तो उस एग्जाम के अंदर जो यूनिट जिसे दे रखी है आपकी फर्स्ट यूनिट, इसके अंदर 5 क्वेश्चन आपको ज़रूर ही मिलेंगे। मोस्टली जो है वो आपकी जो सेटअप इसी तरीके से कर रखा है, 5 टू 7 क्वेश्चंस जो है वो आपको मिल जाते हैं हर एक यूनिट से। ओके, तो अब बात करते हैं इंटरनेशनल बिजनेस की। इंटरनेशनल बिजनेस की जो बुक मैं यूज कर रही हूँ वो है पी सुब्बा राव, जो हमारे ऑथर है, हिमालय पब्लिशिंग होम। ये भी बुक अच्छी खासी है <laughs> लेकिन बहुत अच्छी बुक है, बिल्कुल भी घबराइए मत, बहुत ही अच्छी बुक है, टू द पॉइंट है। काफ़ी ऐसी चीज़ें मुझे इस बुक के अंदर मिली हैं जो जिस तरीके से आपसे एग्जाम में पूछा जाता है वैसे ही क्वेश्चंस इसके अंदर, वैसे ही मतलब मैटर इसके अंदर लिखा गया है, तो ये एक बहुत अच्छा फायदा है इसका। देखो ये जो भी मेरे पास एडिशंस हैं वो आपके अभी हो सकता है कि अब अप टू डेट नया एडिशन आ गया हो तो न्यू एडिशन का जो भी लिंक होगा वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर देती जाऊंगी, ठीक है। तो इन बुक्स के थ्रू आप पढ़ सकते हो। देखो जब भी मैं बात करती हूँ अपनी Paper 2 के मटेरियल कलेक्शन की, तो मैं कई बार कहती हूँ कि अपनी यूजी पीजी की बुक्स यूज़ करो, लेकिन अब हम यूजी पीजी की बात करें तो यहाँ पर जो बिजनेस इन्वायरमेंट की बुक है हमारे पास, आ, मेरे पास थी यूजी लेवल की, वो इतनी इसके मुकाबले सही नहीं है जितनी हमारे NET एग्जाम के लिए ज़रूरत थी। तो इसलिए मैंने अपनी ये बुक्स स्पेशली NET के लिए परचेज की हैं, बिजनेस एनवायरनमेंट की भी और इंटरनेशनल बिजनेस की भी। ओके ओके, तो सेकंड जो यूनिट आपकी आ जाती है वो आ जाती है अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग। अब अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग की अगर हम बात करें तो ये एक यूनिट के अंदर काफ़ी ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो आपके मर्ज कर रखे हैं। अब इसका syllabus देखा जाए तो कैसे करें, देखो अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स वगैरह दिया गया है, कंसेप्ट पोस्टुलेट्स। देखो अब अगर हम अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स की बात करें, क्वेश्चन इतने से टॉपिक से जरूर आता है, ठीक है, तो इसको मिस मत करना। इसके लिए आप कोई भी अकाउंटेंसी की बेसिक सी बुक उठा सकते हो, ट्वेल्थ में आपकी चाहे यूज़ हुई हो, चाहे आपके यूजी लेवल में यूज़ हुई हो। तो देखो मैं अकाउंटेंसी की ये बेसिक सी बुक है, बहुत ही बुरा हाल है अभी इसका ऑफ कोर्स, तो इस बुक को मैं यूज़ कर लेती हूँ इसके लिए। बहुत ही ईजी अच्छा टॉपिक दे रखा है, लेकिन मैं ये नहीं कहूँगी कि आप इतने से टॉपिक के लिए बुक परचेज करो, चाहे तो आप इस बुक को परचेज करना चाहो तो कर सकते हो, लिंक मैं दे दूँगी आपको। लेकिन अभी जो है आप इसको ऑनलाइन भी इस मटेरियल को ढूंढ सकते हो, accounting principles, concepts and postulates, इसके ऊपर क्वेश्चन 101% मिल ही जाता है आपको एग्जाम के अंदर। उसके बाद अगर हम बात करें पार्टनरशिप अकाउंट्स दे रखा है, कॉर्पोरेट अकाउंटिंग अलग से दे रखा है, तो कॉर्पोरेट अकाउंटिंग अलग चीज़ है, कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग एक अलग अकाउंट्स है, वो भी दे रखी है आपको। उसके अलावा आपको ऑडिटिंग भी मैटर दे रखा है। अब हम इसके ऊपर कैसे देखो पूरा करें, तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं अकाउंटिंग के, मैंने आपको बेसिक बुक एक आपको बता दी है, वो बुक का सॉरी मैं आपको बताना भूल गई हूँ, आर्या पब्लिकेशन की ये बुक है, ठीक है, बेसिक सी बुक है, डी के गोयल के थ्रू जो है ऑथर हैं, बहुत अच्छे ऑथर हैं, बहुत ही टू द बेस्ट लिखते हैं, तो उनकी ये बुक है आपके लिए। सेकेंडली जो बुक मैं आपको कॉर्पोरेट अकाउंटिंग की सजेस्ट कर रही हूँ, ये है आपकी बीकॉम सेशन के लिए। इसकी हालत बहुत बुरी है, मैं आपको पूरा दिखा भी नहीं पाऊंगी। कॉर्पोरेट अकाउंटिंग की ये बुक है, डी के गोयल इनके भी ऑथर हैं, और इनके जो हमारे, अ, जो पब्लिकेशंस हैं वो हमारा यहाँ पर आर्या पब्लिकेशन ही है, ठीक है, एपीसी सेम ही पब्लिकेशन है। और डी के गोयल एक बहुत ही अच्छे ऑथर हैं, टू द पॉइंट लिखने वाले ऑथर हैं, बहुत अच्छी बुक है इनकी और बहुत ही ईजी लैंग्वेज के अंदर है। और उसके बाद ऑडिटिंग का अगर हम, अ, टॉपिक की बात करें, यहाँ पर ऑडिटिंग जो टॉपिक आ रहा है, ऑडिटिंग के लिए भी मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगी कोई भी अलग से बुक, ठीक है। आ, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, ऑडिटिंग के लिए कोई भी प्रॉपर बुक एक्चुअल में है ही नहीं, मैंने बहुत ऑनलाइन सर्च किया आपके लिए, ना मेरे पास इसके रिलेटेड कोई बुक है, मेरे पास इसके सिर्फ नोट्स हैं। तो अगर आपको लोकल कहीं से मिलती है ऑडिटिंग की बुक तो आप यूज़ कर सकते हो, बाकी रेयरली बहुत कम चांसेस होते हैं, बहुत ही कम चांसेस होते हैं कि इसके अंदर से एक क्वेश्चन आ जाए, ठीक है। तो अब आप उसके अकॉर्डिंग सोच सकते हो कि आपने किस तरीके से इसकी प्रिपरेशन करनी है। ऑडिटिंग के क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत कम है, बाकी आप इसे ऑनलाइन अगर एक नज़र से देख लेंगे तो बहुत बेटर रहेगा। छोटा सा टॉपिक है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। ऑडिटिंग के लिए एक ही लाइन के अंदर आपको चार पांच टॉपिक दे रखे हैं इसके, ठीक है। ओके, तो नेक्स्ट आपकी यूनिट आ जाती है यूनिट थर्ड बिजनेस इकोनॉमिक्स।
बिजनेस इकोनॉमिक्स की अगर हम बात करें तो इसका सारा syllabus जो है वो टोटली इकोनॉमिक्स से ही रिलेटेड है, कोई भी एक्स्ट्रा किसी और सब्जेक्ट से रिलेटेड नहीं है। तो इसके लिए आपके लिए एक बुक सफिशिएंट है। एमकॉम की जो ये बुक हमारे यूज़ की गई थी commerce के अंदर, एमबीए में भी चलती है, एमकॉम में भी चलती है, वीके पब्लिकेशन की managerial economics T R Jain की ये बुक है। बहुत ही टू द बेस्ट, सारा syllabus इस बुक के अंदर आ जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और इस जो जिस तरीके से बुक लिखी गई है आपके नेट के अंदर भी उसके क्वेश्चंस जरूर क्लियर होंगे। तो कोशिश करो एक ये बुक पढ़ लो बिजनेस इकोनॉमिक्स के लिए, दी बेस्ट बुक है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी मैं आपको, ठीक है। नेक्स्ट जो यूनिट है आपकी वो है बिजनेस फाइनेंस। बिजनेस फाइनेंस का अगर हम syllabus देखें तो हमने जो यूजी पीजी के अंदर बुक्स पढ़ी हैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट, उससे रिलेटेड syllabus है, ज़्यादा कोई डिफरेंट syllabus नहीं है, उसके जैसा ही syllabus है आपका। इससे आप कैसे पढ़ें, इसके लिए जो बुक है वो एक्चुअल में अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं है, because of course इतना सारा बुक का मेरा कलेक्शन है, मुझे मिल नहीं रही थी। लेकिन जो बुक मेरे पास थी वो एम सी ग्रोहिल, ठीक है, एम सी ग्रोहिल, ये हमारे पब्लिशर हैं और ऑथर है प्रसन्ना चंद्रा। इनका जो कवर पेज है वो मैं आपको यहाँ पर शो कर दूंगी स्क्रीन पर, ठीक है। तो, तो ये बुक आप यूज़ कीजिए, इससे आपका सारा syllabus हो जाएगा इस यूनिट से रिलेटेड। ओके, तो बात करते हैं नेक्स्ट यूनिट की, business statistics and research method. अगर इस यूनिट की बात करें तो स्टैट की एक बहुत ही अच्छी बुक आती है जो एक्चुअली में मैंने नोट्स कवर करवाए थे उसके, मैं that means उसके मैंने नोट्स फोटोस्टेट करवाए थे। एक्चुअली क्या हुआ था, that means जब बीकॉम के अंदर हमें दोनों सेशंस में ये बुक लगी थी, बीकॉम में भी और एमकॉम में भी, जब बीकॉम में ये बुक यूज़ की गई थी तो हमें इस बात की नॉलेज नहीं थी कि नेट के अंदर ये बुक आगे फर्दर यूज़ होने वाली है, तो मैंने उसे सेल कर दिया था और अपनी न्यू बुक्स जो है ऑफकोर्स जैसा हम नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट सेशन की बुक ले लेते हैं, तो मैंने नेक्स्ट सेशन की बुक ले ली थी। उसके बाद एमकॉम में दोबारा ये बुक यूज़ हुई और एमकॉम के अंदर बीकॉम और एमकॉम का सारा syllabus देकर कुछ एक्स्ट्रा भी दिया गया। और ये जो बुक थी उस टाइम पर मैंने इसकी फोटोकॉपी करवा ली थी, क्योंकि मुझे पता चल गया, चल गया था उस टाइम पर कि नेट के अंदर ये बुक यूज़ होने वाली है, because ऑफ कोर्स नेट के अंदर काफ़ी syllabus जो है वो कवर अप होता है इसका। तो business statistics and research method T R Jain, best best author, and S C Agarwal, दो लोगों ने ये लिख जो है इकट्ठे लिखी है। वीके ग्लोबल पब्लिकेशन है, ये आपका बहुत दी बेस्ट बुक है, आंखें बंद करके ले लो, बहुत ही शॉर्ट में एक तरह से नोट्स की तरह आपके काम आ जाए ये बुक, बहुत ही अच्छी बुक है, तो इसे आप जरूर परचेज करो। लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मैं दे दूंगी, ठीक है। ओके, तो अब यूनिट सिक्स की बात करते हैं। यूनिट सिक्स के अंदर आपका आ जाता है बिजनेस मैनेजमेंट एंड एचआरएम, ठीक है। तो बिजनेस मैनेजमेंट की अगर हम बात करें तो ऑथर है आर के सिंगला एंड पब्लिशर है वीके पब्लिकेशन। बहुत ही अच्छी बुक है, छोटी सी बुक है, सारा syllabus कवर हो जाता है। लेकिन यहाँ पर ये दिक्कत ये है कि यूनिट सिक्स के अंदर दो चीजें आ रही हैं, बिजनेस मैनेजमेंट एंड एचआरएम, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग आप ध्यान रखना, बिजनेस मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग बहुत अच्छी बुक है ये आपकी, और छोटी सी बुक के अंदर सारा कुछ कवर हो जाता है आपका। नेक्स्ट हम बात करते हैं एचआरएम की। तो एचआरएम का यही यूनिट है। एचआरएम के लिए भी आपको बुक चाहिए होगी। एचआरएम के लिए टी एन छाबड़ा की ये बुक है, धनपत राय एंड कंपनी, ये जो है इनके पब्लिशर हैं। बहुत दी बेस्ट बुक है, बहुत बढ़िया बुक है। ये भी मुझे मतलब जब हमारा एम कॉम उस टाइम पे भी टीचर ने जो ये सजेस्ट की थी तो उन्होंने भी बहुत बोला, बहुत अच्छा बताया था इस बुक को, तभी हमने इसे परचेज किया था। तो यस, बहुत अच्छी बुक है ये आपके लिए। ओके, नेक्स्ट आ जाती है हमारी unit seven banking and financial institutions. तो इसके लिए जो बुक सजेस्ट कर रही हूँ मैं आप, आपको, जो मेरे पास भी है, कल्याणी पब्लिशर्स की ये बुक है। कल्याणी पब्लिशर्स, यहाँ पर आपके तीन तीन ऑथर हैं इसके, लिखा गया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस एंड मार्केट्स, ठीक है, शशि के गुप्ता, निशा अग्रवाल एंड नीति गुप्ता। तो शशि के गुप्ता से इसे अगर याद रखेंगे तो बहुत बेस्ट है, बहुत अच्छी बुक है। यस, सच्ची बहुत अच्छी बुक है, बहुत अच्छी प्रिंटिंग अगर देखा जाए तो देखो आप खुद देख पा रहे होगे, ये देखो कितना स्पेस के साथ प्रिंट कर रखा है और बहुत बड़े बड़े लेटर्स के अंदर, बहुत दी बेस्ट बुक है एक्चुअली जो है। देखो यहाँ पर मैंने कितने इसके अंदर नोट्स यहाँ पर ही लाइनिंग आप देख पा रहे होगे, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया आपके पेपर में भी आता है, तो मैंने इसके अंदर भी नोट्स बना रखे हैं इसी से रिलेटेड ही। बहुत अच्छा स्पेस मिल जाता है आपको एक्स्ट्रा साइड पे लिखने का भी, तो बहुत अच्छी बुक है, आप इसे परचेज कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मैं दे दूंगी। ओके ओके, तो यूनिट एट जो है वो आपके जाती है मार्केटिंग मैनेजमेंट की। मार्केटिंग मैनेजमेंट की बुक हाल ही में अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं है, मैंने एक्चुअली ये बुक किसी को दे दी है आगे, किसी ने नेट के लिए ऑफकोर्स चाहिए थी किसी को, तो फिलिप कोटलर की ये बुक थी। फिलिप कोटलर ऑफकोर्स आप मार्केटिंग के सेशन में इनको तो बहुत अच्छा नाम जानते होंगे, फिलिप कोटलर की काफ़ी मार्केटिंग से रिलेटेड इन्होंने बता रखे हैं आपको, अलग अलग डेफिनेशंस दे रखी हैं, अलग अलग जो है मॉडल्स तैयार किए गए हैं। फिलिप कोटलर के द्वारा लिखी हुई बुक है, पब्लिशर है पियर्सन पब्लिकेशन की बुक है, बहुत दी बेस्ट बुक है, मार्केटिंग मैनेजमेंट के नाम से ही आती है। लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, कवर पेज जो है आप यहाँ पर स्क्रीन पे देख, देख रहे होगे इसका। नेक्स्ट यूनिट की बात हम अभी हम करते हैं unit nine legal aspects of business. इसकी जो बुक है वो मैं अपनी बुक आपको नहीं सजेस्ट करूंगी एक्चुअली, क्योंकि मुझे अपने वाली बुक इतनी पसंद नहीं है और कुछ इसके लिए मुझे बिल्कुल नया एडिशन चाहिए था, क्योंकि आपको पता है अलग अलग एक्ट्स हैं, अलग अलग लॉज हैं, वो अमेंड होते रहते हैं या जीएसटी एक्ट इसके अंदर जोड़ा गया है तो वो चीज़ भी आनी चाहिए। तो उसके लिए एक मैं बिल्कुल न्यू बुक, न्यू एडिशन आपके लिए सजेस्ट कर रही हूँ। पियर्सन पब्लिकेशन की ये बुक है, रश्मि अग्रवाल इनके ऑथर हैं, न्यू एडिशन है totally legal aspects of business, इसी नाम से ये बुक आती है, बहुत दी बेस्ट बुक है। और इसका अगर हम बात करें तो आई थिंक ये ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर ही, आ, इसी साल के अंदर ही ये रिलीज हुई है। बहुत अच्छी बुक है, बहुत अच्छे राइटर हैं ये, तो इसे आप ज़रूर पढ़िए। इस टॉपिक के लिए काफ़ी कुछ इसके अंदर है और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी आपके सेवन टू एट क्वेश्चंस आ जाते हैं, तो इसे ज़रूर करना लीगल एस्पेक्ट्स ऑफ बिजनेस को। तो last but not the least, my all time favourite income tax and corporate tax planning unit ten, ठीक है। Income tax and corporate tax planning की जब हम बात करते हैं, दोनों एक ही सब्जेक्ट से रिलेटेड है, लेकिन ऐसे इसमें क्या सिस्टम है, इनकम टैक्स जो है वो हमारे बीकॉम के अंदर यूज किया जाता है और एमकॉम के अंदर ये दोनों सिलेबस हमारे लिए गए थे, income tax and corporate tax planning दोनों को इकट्ठा। तो इसके लिए बुक्स वैसे एक्चुअली अलग अलग रहती हैं।
इनकम टैक्स के लिए, इनकम टैक्स के पार्ट को पढ़ने के लिए आपको पढ़नी है साहित्य पब्लिकेशन की बुक एच सी मेहरोत्रा की। एच सी मेहरोत्रा की ये बुक है एंड एस पी गोयल एक और ऑथर है इनके, बहुत अच्छी बुक है। इनकम टैक्स टैक्सेशन लॉ, इसका एडिशन बहुत पुराना है, फिफ्टीन सिक्सटीन का आप देख पा रहे हो। आपको जो है एडिशन इसका नया लेना है, न्यू परचेज करना है, तो लिंक जो है वो न्यू एडिशन का मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, क्योंकि बहुत ज़रूरी है इनकम टैक्स की बुक। तो अगर आपके पास पुरानी है तो इसे जल्दी से चेंज करो और नया एडिशन लो इसके लिए, ठीक है। उसके अलावा कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग की अगर हम बात करें तो ये भी एच सी मेहरोत्रा की ही बुक है, साहित्य भवन पब्लिकेशन ही इनके जो है वो पब्लिशर हैं और सेम उसी पब्लिशर की बुक, उसी ऑथर्स की बुक है एस पी गोयल की, लेकिन यहाँ पर ये कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग की बुक है, वो इनकम टैक्स की बुक है। तो इन दोनों बुक्स को आप ज़रूर ज़रूर परचेज करो, लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगी मैं आपको। ओके, तो अब आते हैं हम अपनी वीडियो के एंड पर। एंड तो है लेकिन बहुत खास है आपके लिए बताना। मैंने आपको आज जो बुक सजेस्ट की है I think twenty two twenty five जो है नंबर्स ऑफ बुक है आपके लिए। तो मैं आपको हमेशा से कहती हूँ कि जब भी आप प्रिपरेशन कर रहे हो रिवीजन के लिए तो आप दोबारा इन बुक्स को नहीं उठा सकते ना। जैसे आज आप प्रिपरेशन कर रहे हो इन बुक्स के थ्रू और रिवीजन के लिए आप दोबारा इन बुक्स को उठा लें, ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो नोट्स आपको साथ साथ प्रिपेयर करने पड़ेंगे। तो ये है मेरी जन, मेरी जो है वो पूरी की पूरी मेहनत। देखो मैंने इतनी ट्वेंटी बुक्स को इतने छोटे छोटे रजिस्टर्स के अंदर कवर कर दिया है। बहुत अच्छे से मैंने ये नोट्स बनाए। अगर मैं आपको दिखा भी दूं एक नज़र कि आप किस तरीके से नोट्स बना सकते हैं, तो नोट्स बनाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ये देखो, देख पा रहे हो, बीच में रेड पेन, बीच में ब्लू पेन और बहुत ही सिंगल। अब देखो, आप यहाँ पर आप देख पा रहे हो, यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ एक्चुअली इकोनॉमिक्स का, ठीक है, इकोनॉमिक्स के नोट्स। तो यहाँ पर देखो आप देख पा रहे हो कितना छोटा, कितना छोटा यहाँ पर हेडिंग के बाद कितने छोटे के अंदर कवर कर दिया है मैंने इसको। अगर आप इसे देख पा रहे हो तो बहुत इस तरीके से आप जो है नोट्स बना सकते हो। बिल्कुल शॉर्ट शॉर्ट करने की कोशिश करो। देखो मोस्टली आपको मेरे नोट्स के अंदर ये वाले फ्लो फ्लो डायग्राम ज़रूर दिखेंगे, ठीक है, इस तरह से चार्ट्स वगैरह बनते हैं ना, वो चीज़ें बहुत ज़रूर दिखेंगी। क्यों दिखेंगी? क्योंकि इससे जो है वो पढ़ना बहुत ईजी हो जाता है। कहीं पर मैंने ब्लैक पेन और ब्लू ब्लू पेन यूज़ किया है, कहीं पर रेड एंड ब्लू यूज़ किया है। एक तो इसे, इसे, इसको पढ़ते टाइम हम बोर नहीं होते, और दूसरा जब नोट्स बनाते हैं तो भी काफ़ी अट्रैक्टिव सा फील होता है हमें, ठीक है। नोट्स बनाना भी अच्छा लगता है। तो नोट्स साथ साथ बनाते रहो, थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग जाएगा टॉपिक को कवर करने का, लेकिन जब एंड में इन बुक्स को आप उठाते हो ना तो बहुत खुशी मिलती है कि अच्छा मुझे सिर्फ इतना सा ही पढ़ना है, तो बहुत कम लगता है। लेकिन अगर आपको ये ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव बुक्स उठानी पड़ेगी तो बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। देखो जो भी मैं आपको चीज़ सजेस्ट करती हूँ वो एक्चुअली मैंने अपने साथ की हुई है, तो आप भी, मुझे आशा है कि आप जल्दी मेरी तरह NET and JRF clear कर लेंगे। ओके, तो इसी आशा के साथ आज की वीडियो हम खत्म करते हैं, फिनिश करते हैं। Okay students, bye bye, take care, have a nice day, नमस्कार।